दोस्तों नमस्कार आप सभी का श्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में इस वीडियो में में डिस्कस करेंगे NCF 2005 पाँच किसी भी राजे से एगर आप टेट परिच्छा की त्यारी कर रहे हैं या फिर सिच्छक बरती की त्यारी कर रहे हैं तो यह एक महत्तपूल टॉपिक होता है इससे आपकी परिच्छा में एक से दो और अधिकतम तीन से चार प्रश्ण भी पूछे जा सकते हैं अगर बात करें सीटेट की तो जैसा कि आपको पता है कि पांच सब्जेक्ट हैं और लगभग हर सब्जेक्ट में एक या दो कोईश्चन एंसी अप बेस्ट पूछे जाते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें अगर आप चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर लेकिन ये वीडियो उनसे थोड़ा सा डिफरेंट होगा वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है समय निकाल लीजे आप इसके लिए क्योंकि यहां से आपकी परिच्छा में दो से तीन प्रश्ण पके होने वाले हैं कैसे होंगे हम आपको बताएंगे तो शुरुआत करते हैं इसमें क्या क्या हम पढ़ेंगे इस वीडियो में हम जानेंगे कि NCF की रूप रेखा क्या है क्या उद्देश हैं प्रमुक सिफारिसे यानि क्या सुझाओ है और NCF 2005 के कितने संस्क्रण आए 2005 से पहले कौन सा संस्क्रण था और कुछ important प्रश्ण जो की परिच्छा में तो यहां पे पहला point आपके लिए है कि NCF 2005 का full form सभी को पता होगा common सी बात है national curriculum framework इसका full form हो गया अब बात करेंगे इसकी सुरुवात कहां से हुई थी तो NCF 2005 का प्रारंब रविद्र नाट टैगोर आपने नम सुना होगा उनका एक प्रसिद निबंद था सभिता और मुक्ता से प्रकाशित किया किस चीज का ध्यान दिया गया है तो NCF 5 का प्रमुख शूत्र किया है कभी कभी यही प्रश्न डालेक्ट पूछ लेता है कि NCF 2005 का प्रमुख सूत्र किया है तो बिना बोज के सिच्छा सिच्छा इसका प्रमुख शूत्र माना गया यानि learning without burden पह इसके बाद यह आपका तीसरा संस्क्रड आया 2005 में NCF 2000 सॉरी तीसरा संस्क्रड आपका आया 2000 में और चौता संस्क्रड यह आपका है नवीनितन संस्क्रड 2005 तो एक प्रश्न यहाँ पर कई बार पूछा जाता है कि NCF 2005 का जो निर्माड हुआ था उसके पहले कौन सा या ऐसे प्रश्ण ने पूछा जा सकता है कि किसका संसोधन करके NCF 2005 का निर्माड किया गया तो आपको ध्यान रखना है कि NCF 2000 में संसोधन करके NCF 2005 का निर्माड किया गया था ठीक है और इसका जो अनुवाद है NCF 2005 का अनुवाद आठवी अनुसूची में दी गई 22 भासाओं में बाद किया गया जो important point है वो आप note करते चलिएगा जहां से प्रश्ण पूछे जा सकते हैं तो हमने आपको बताया एक बार फिर से revision करा देते हैं इतने में ही टोटल चार संस्क्रड थे ठीक है यहां पर आपका चौथा संस्क्रड कौन सा है 2005 आपको यह जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि पहला संस्क्रड 1975 में फिर 1988 फिर 2000 और फिर 2005 और यह 22 भासाओं में अनुवाद किया गया था मैत्वपूर्टत क्या है यानि रोप्रेखा क् इसकी तो यह है क्या NCF 2005 यह विद्याले सिच्छा का अब तक का नया राष्ट्री दस्तावेज है मतलब इसी के आधार पे विद्याले में जो एक्टिविटी होंगी जो भी कारिक्रम होंगे जो भी क्लास में सिच्छा होगी सिच्छड की प्रक्रिया होगी उसके कुछ नि चर्या कैसी होगी किन किन चीजों का उसमें ध्यार लखना होगा इन सारी बातों का समावेश किया गया है NCF 2005 में किसके द्वारा तयार किया गया किसने बनाया है किसकी सिफारिस पर बनाया है सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो मिलेंगी तो वीडियो गर आपको पसंद आता है तो अभी से आप लाइक कर दें क्योंकि आप भावनाओं में खो जाते हैं और लाइक करना बूल जाते हैं तो लाइक करने से क्या होता है मोटिवेशन मिलता और कमेंट करके बताईगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा तो यहां पर रूप रेखा में हम जानेंगे कि यह है क्या यहां विद्यालेई सिच्छा का अब तक का सबसे नया और राष्ट्री दस्तावेज है जो की NCF 2005 है किसके संस्क्रण के बाद यह आय प्रमक उद्देश क्या है इसको बनाने के इस पूरे दस्ता भेज के वह आप इस वीडियो में जानेंगे तो पहला पॉइंट यहां पर ग्यान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना आप सभी इससे समदित कई सारे प्रशन हम आपको सौल भी करा चुके हैं तो NCF 2005 यह कहता है कि जो ज्यान आप सिच्छा का जो प्रचार प्रशार करने जो पढ़ा रहे हैं क्लास में उसको बाहरी जीवन से बच्चों के दैनिक जीवन से और बाहरी जीवन से जोड़ा जाए और पढ़ाई में रटने की जो पढ़ाली है उसका अंत किया जाए कोई चीज रटाई ना जाए बलकि समझा करके और बाहरी जीवन से जोड़ करके कुछ एक्टिविटी करा करके प्रतिच रूप में समझाया जाए बच्चों को क्ल 2005 की पार्ठ चर्या जो है जो स्लेबस है वो सिर्फ और सिर्फ पार्ठ पुस्तक के इतना हो कच्छा कच्छ में कुछ एक्टिविटी जैसा कि आपको पहले बताया कुछ गत्विधियों को भी जोड़ा जाए पांच वह पॉइंट है यहां पर राष्ट्री मूल्यों के प्रत स्थावान का मतलब यही हुआ कि बच्चा जो है ऐसी चीजों को पढ़े जो उनके राष्ट के प्रतिसमर्पित हो और उनके दैनिक जीवन से चोड़ करके उन चीजों को पढ़े तो यह कुछ प्रमुक उद्देश से थे पांच पॉइंट और कुछ ऐसे पॉइंट है यह पर और आपने देर देखा यहां पर कुछ सुझाओ दिये गए थे नसीव दोजार पांच और हमने आपको बताया था कि इसका आपको पीडियाप मिल जाएगा वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखें आपको लाष्ट में प्रक्रिया बता दी जाएगी कैसे मिलेगा इ जहां पे कुछ सुझाओ है एंसीव दोजार पांच के पहला सुझाओ था कि सिछड प्रक्रिया में विबिन प्रकार के सूत्रों का प्रयोग किया जाए तो सिछड सूत्र आपने पढ़े होंगे कौन-कौन से सरल से कठिन से और संसलेशर से विशलेशर की और और इस्थू जान माने ने से बच्चा जाए यह नहीं कि आप बच्चों को सिर्फ question answer लिखा दे उसको समझाए ना मतलत जो सूचना आप अपने topics को पढ़ा रहे हैं उसको ही सिर्फ ग्यान ना माना जाए बलकि उसका explain किया जाए ब्याख्या की जाए तो यह था आपका दूसरा point तीसरा यहाँ पे NCF 2005 क्या कहता है कि मोटी किताबे जो है मोटी मोटी किताबे और जो बस्ते का बोज है वही सफलता का कारण है ऐसा NCF 2005 का कहना है यानि किताबी ग्यान ना दिया जा और मोटी मोटी किताबों का बोज बच्चों पे ना डाला जाए चौथा point यह है कि बच्चा तर बलकि है कि उसके हिसाब से जो भी आप टॉपिक पढ़ा रहे उसके हिसाब से वाता वरड भी प्रदान किया जाए सिर्फ मौन वाचन ही नहीं जैसा कि पहले हमारी वैदिक सिच्छर प्रदाली में होता था कि बस टीचर जो है घ्यान बाटता था उपदेश देता था और बच्चों को स्कूल से बाहरी जीवन से तनाव मुक्त वाता वरड प्रदान करना चाहिए यानि जो वाता वरड है वो बाहरी जीवन से तनाव मुक्त हो बच्चे टेंसन फ्री हो करके अपनी इस्टूडी को कांटिन्यू करें पढ़ाई करें धंक से किसी भी प्रकार का को वाव ना हो मानसिक कोई प्रेशर ना हो इस बात की सिफारिस की है NCF 2005 में अगला पॉइंट है यहाँ पे अभिवावकों को समझाएं कि बच्चे वास्त्रिक आकांचा रखें मतलब बच्चों से वास्त्रिक आकांचा से रखने से मतलब यह है कि बच्चों को सिर्फ नंबर ह कि मतलब जो आपका result होता है मानल यह किसी बच्चे का कोई result कम आया है तो उस पे उसका आकलन ना किया जाए क्योंकि प्रतेग बच्चा विशिष्ट होता है और प्रतेग बच्चे की बुद्धि लब्दी अलग होती सीखने का तरीका अलग होता है तो अभिवावकों को य अंति नहीं होनी चाहिए कि मतलब यह नहीं कि बहुत ज्यादा सोर्स राबा हो मतलब टीचर और सिछक के बीच अंता संबंद होना चाहिए और वार्ता लाफ होनी चाहिए जिससे क्या है कच्छा जो है जीवनत रहेगी यह नहीं कि पहले की तरह आप टीचर सिर्फ बोलता खीजेगा प्रश्ट यहां पर नवा पॉइंट है कि सहगामी क्रियाओं में बच्चों के अभिवावकों को भी सामिल किया जाए जो कुछ एक्टिविटी कराई जाती है क्लास में कच्छा के दौरान आवशक्ता पड़ती है तो अभिवावकों को उसमें भी सम्मिलित किया जाए जिससे अभिवावक भी जाने कि क्या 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 हमारा बच्चा सीख रहा है और किसलिए सीख रहा है उसका उद्देश क्या इसलिए अभिवावकों को भी इसकी जानकारी दी जाए आपने देखा होता है क्या है कि मान लिया क कोई ट्रिक जाती है बाहर आउटिंग के लिए तो अगर आप आपका बच्चा या जो भी बच्चा है घर में पूछता है तो बच्चे उनके अभिवाओ कहते हैं अगर वो उनको नहीं पता है इसका मोटिव क्या है किसी आउटिंग पर ले जाने का बच्चों का तो यहीं कह नमबर दस मानव संसाधनों का विकास आउसर देना ठीक है विकास मानव संसाधनों के लिए विकास के आउशर भी दिये जाए बच्चों को ग्यारवा पैंट इसकूल में जो खेल खिलाया जाए उनका उद्देश से सामाजिक एवं सारीरिक कंपटिशन के लिए ना हो सारीरिक विकास हो और सामाजिक विकास हो सिर्फ कंपटिशन ही नहीं इसलिए खेल खिलाया जाए कि उनका डवलमेंट हो सके सामाजिक और सारीरिक दोनों प्रकार से पॉइंट नमबर बारा है कच्छा एक और दो के जो विद्यारती उनका मोल्यांकन प्रेचण के आधार पे होना चाहिए यानि observation किया जाना चाहिए कि वो बच्चे किस प्रकार से सीख रहे हैं कि अच्छा एक और दो के अवलोकन किया जाने चाहिए प्रेच्छड का मतलग यहां पे हुआ अवलोकन से observation method तेरवा पॉइंट है पढ़ाई के समय मात्रभासा के साथ अंगरेजी भासा की वकालत की गई यानि आप सभी ने देखा भी होगा कि क्लास में मात्रभासा तो है है प्रात्मिक रूप में लेकिन साथी साथ NCF यह भी कहता है कि अंगरेजी भासा का भी मतलब संचिप्त ग्यान दिया यानि अंगरेजी भासा को भी सामिल किया जाए पाठिक्रम ने चौदवा पॉइंट यहां पर पुस्तकाले में किताबें चुनने का अवशर खुद बच्चे को मिलेगा प्रारंभिक समय में क्या होता था जो बच्चा है लाइबरेरी में गया और एक टीचर ने सभी किता किताबें निकाली और डिस्ट्रिब्यूट कर दी तो इससे क्या होता था बच्चे को इंट्रेस्ट नहीं है किसी बुक में वो भी उसको मिल गई और उसको पढ़ना पढ़ता है तो ऐसा इसका विरोध करता है ऐसे आप कह सकते हैं NCF NCF 2005 के नुसार पुस्तकाले में बच बच्चा अपनी जो इसकी 24 से इसके अनुसार किताबें देख करके वहां से निकाल करके पढ़ सकता है अगला पॉइंट है यहाँ पे सजा वा पुरसकार का सीमित प्रयोग किया जाए यानि किसी भी चीज की जो मात्रा है मनली अगर आप किसी भी प्रकार का कोई सजा दे कोई punishment दे रहें तो ऐसा नहीं कि बहुत अधिक सजा उतनी हो नीचे जिससे आपके उद्देश्यों की पूर्ति और बच्चे को किसी प्रकार का सारीरिक नुक्षान ना हो और पुरसकार भी सीमित यह नहीं कि आपकी क्लास में कोई बच्चा है बहुत अच्छा हो यह तो आपने कई बार पढ़ा होगा ठीक है यानि बालक की आवश्यक्ताओं और रुचियों को ध्यान में रखा रख करके ही सिच्छा प्रदान की जाए इसी को हम कहते हैं बालक इंडित सिच्छा अठारवा पॉइंट है संस्कृतिक कारक्रमों में कारक्रमों में में क्या है सिर्फ इंटर्टेन्मेंट यानि जो फिल्मी गीत होते हैं उनकी जगह कल्चरल एक्टिविटी उसको मौका दिया जाए उस प्रकार के कारक्रम करा जाए अब यह इतना फालों नहीं किया जाता है कि के सौंग्स वगेरा पर डंस और कई सारी सांस्कृतिक कारक् लेकिन कहता है यही NCF 2005 कि अब ऐसा प्रशना आपकी परिच्छा में आ सकता है और आपने देखा है कि स्कूलों में क्या होता है तो हो सकता है आप आपके मन में वही बात चली हो उसी केसाब से आप आंसर टिक कर दे और आपका आंसर गलत हो जाए तो NCF 2005 जो है किसको प्रात होगा इसके अनुसार अध्यापत के द्वारा मुल्यांकन की प्रक्रिया निरंतर रूप से हो जो भी आप पढ़ा है उसका मुल्यांकन एक समय एक निश्चित समय सीमा के अंदर उसका किया जाए सिच्चुकों को अकादमिक पुरस्कार वर नवाचार समय पर पहुंचाया होगा उसमें और अधिक मोटिबेट होंगे और अपना और बेस्ट देने का प्रयास करेंगे तो यह था आज का वीडियो एंसी अफ दोजार पांच तो अगर आप भी ऐसे किसी राजिसे टेट सिच्चक बरती पर इच्छा की त्यारी कर रहे हैं पीडियेफ राप्त करना चाते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जोइन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा अब बात करते हैं इस पे आधारित जितने भी प्रश्न बनेंगे कोर्सिस रहेगी कि आपको अगले वीडियो में अगली लाइप क्ल प्रश्न बॉक्स में मिलेंगे तो थेंक्यू सो मच आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए वीडियो कैसा लगा कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा क्या चीज़ें अभी आप इसमें और देखना चाहते हैं अप पांच से जुड़ी वो भी आप हमें कमेंट बॉ उमीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए काफी हिल्फुल होगा सभी सिच्चकवर्ती परिच्छाओं के लिए तो शेर भी कर दीजेगा अपने हर इस्टुडेंट्स मतलब आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जो भी सीटेट या सिच्चकवर्ती की त्यारी करें चाहे यूप और कितने संस्क्रण थे और कितनी भासाओं में अनुवाद किया गया कुछ important point आपने जाने उमीद करते हैं इस वीडियो के माद्दम से आपका एक या दो प्रेशन जरूर तयार हो गया होगा अगर आपको अभी भी कोई doubt है तो आप comment section में comment करें आपको उस से लिडिट वी देखने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार